आपने राशियों का की बात करी और सबसे ज़्यादा हम जो आम लोग हैं जिन्हें ज्योतिष के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पता, ठीक है, उनके लिए राशियां सबसे पहले आती हैं, ठीक है, कि भाई मेरी राशि क्या है या किसी और की राशि क्या है।
हम्म। जी जी। जी जी। जी।
जैसे मैं अपनी बात करूं, मेरी kumbh rashi है जो मेरी जन्म की राशि है।
जी।
अब kumbh rashi,
तो ये राशि, ये राशि बहुत अच्छी राशि है, सारी राशियों के गुण मिलेंगे kumbh rashi में।
अच्छा,
kumbh rashi सबसे अच्छी राशि बताई गई है, शनि की ये द्वितीय राशि है।
हाँ जी,
प्रथम राशि मकर है, द्वितीय राशि कुंभ है, लेकिन ये सब राशियों का निचोड़ है, ये समझ लो।
अच्छा, तो ऐसी बारह राशियां हैं।
जी
बारह राशियों के बारे में आप मुझे बता सकते हैं कि कौन सी राशि क्या होती है और कैसे ये राशि का चक्र कैसे चलता है, पूरी राशियां कैसे चलती हैं?
बिल्कुल। बि, बिल्कुल। सबसे प्रथम राशि जो है वो मेष है, इसका स्वामी मंगल है।
हम्म
अब इस राशि के जितने भी लोग होंगे उनमें एक चीज कॉमन पाई जाएगी, नेतृत्व शक्ति बहुत अच्छी होगी, क्योंकि मंगल सेनापति है।
हम्म
बहुत अच्छी नेतृत्व शक्ति होगी, ये लोग लीडरशिप क्वालिटी बहुत अच्छी होगी इन लोगों की।
लीडरशिप क्वालिटी रहेगी उनमें हमेशा।
ये लोग बहुत स्पष्ट वक्ता होंगे, जो भी है मुंह पे बोल दिया, डरना नहीं है, डरते बिल्कुल नहीं है, निर्भीक हैं ये लोग।
हम्म हम्म
दूसरी सबसे एक खराब पॉइंट भी होता है, ये बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं और उसमें उग्रवादी भी बन सकते हैं।
हम्म अच्छा।
उग्रवादी मीन्स कि आग बबूला होके एकदम से कुछ कह दिया, लेकिन थोड़ी देर बाद कुछ नहीं है।
हम्म
इस राशि का ये स्वभाव हर किसी में आएगा, थोड़ा कम ज़्यादा वो कुंडली पर डिपेंड करता है, ग्रह कैसे बैठे हुए हैं।
ओके। हम्म
लेकिन राशि की अगर हम बात करें तो ये mesh rashi का हो गया। दूसरी आती है वृषभ राशि। वृषभ राशि में क्या है, उसका आपने देखा होगा वो बैल है, बहुत मेहनती होते हैं, बहुत परिश्रमी होते हैं, ठीक है। अब शुक्र की राशि है, लेकिन इसमें एक चीज़ होती है इनके साथ कि ये लोग विलासता पसंद होते हैं, लग्जरी चाहिए, विपरीत लिंगी इनकी तरफ आकर्षित होगा, ये भी आकर्षित होंगे और वो भी आकर्षित होगा, ये इनका गुण होता है।
लग्जरी चाहिए इन्हें। आप आप जो राशियों के लोग जो हैं, जिनकी भी जो भी राशि है, उनके नेचर बता रहे हैं।
हाँ, ये ये कॉमन, ये नेचर बता रही हूँ।
मुझे लगता है बहुत सारे लोग रिलेट कर रहे होंगे अपनी अपनी राशि के लिए।
नहीं नहीं नहीं, बहुत बहुत सारे रिलेट कर रहे होंगे, लेकिन ये कॉमन चीज़ें मिल जाएंगी, कॉमन चीज़ें हैं ये, ये राशि का स्वभाव है।
अच्छा। हम्म
ये बहुत सीधे होते हैं, परिश्रमी होते हैं। आपने कभी बैल को देखा होगा खेतों में आराम से वो जोतता रहता है जब, ठीक है।
हाँ।
लेकिन आपने ये कहावत भी सुनी होगी कि साड़ को जब लाल कपड़ा दिखाओगे तो छोड़ेगा नहीं, सींग वो आपके पेट में ही मारेगा।
हम्म
तो ये लोग ऐसे भी होते हैं, छेड़ना नहीं है, प्यार से इनसे आप इनकी जान भी ले लोगे, एक कहावत जो कहते हैं, पर छेड़ो मत।
छेड़ना नहीं है ऐसे लोगों को। हम्म
तीसरी राशि के बारे में हम बात करें, mithun rashi. अब ये बुध की राशि है, तो बुध वाले लोग बुद्धिमान भी होते हैं और बुद्धू भी होते हैं, बिल्कुल।
अच्छा।
लेकिन ज़्यादातर इनमें जो क्वालिटी देखी जाती है वो बुद्धिमत्ता वाली ही देखी जाती हैं। ऐसे लोग बहुत सीधे होंगे, सरल स्वभाव के होंगे, बुद्धिमान होंगे, इनकी वाणी इनके लिए बहुत फ़ायदा देती है, वाणी से रिलेटेड क्षेत्र में होंगे ये।
ओके।
अब इनके लिए व्यवसाय की अगर बात करें तो अकाउंटेंट हो गए, वो बुध का ही प्रभाव होता है उनका, कुंडली से हो या राशिगत बात कर रही हूँ, अकाउंटेंट हो गए, बैंकिंग सेक्टर में हो गए, ये सारे आपको mithun rashi वाले मिलेंगे।
हम्म
अब चौथी राशि आती है कर्क, जो कि चंद्र की राशि है।
हम्म ओके।
अब चंद्र का स्वभाव कैसा है? चंचल। चंद्रमा चंचल है, घटता है बढ़ता है।
हम्म
सभी जानते हैं ना। तुषार जी आप ये बताइए, पूर्णिमा से वो अमावस तक घटते हुए क्रम में जाता है और जब अमावस आती है तब से बढ़ते हुए क्रम में जाता है।
बिल्कुल। हम्म।
तो ऐसा ही स्वभाव इन लोगों का होता है, क्षणिक तुष्टा क्षणिक रुष्टा, मतलब तुरंत प्रसन्न है, बहुत खुश है मन, हाँ बहुत बहुत मूड स्विंग्स होते हैं, बहुत खुश हैं हम, मनमौजी हैं ये लोग, जो मन में आया वो कर रहे हैं।
क्षणिक रुष्टा। मूड स्विंग्स बहुत होंगे ऐसे लोगों के।
अब केकड़ा है उसका, तो केकड़ा क्या करता है, चुपचाप से बैठा रहेगा, लेकिन जकड़ेगा तो फिर वो जकड़ लेगा, ठीक है।
हम्म।
तो वो बहुत ही अच्छी राशि भी बताई गई है ये कर्क राशि, क्योंकि सौम्य बहुत होते हैं ये।
ओके।
चंद्रमा का इन पर पूरा पूरा प्रभाव होता है, जल वाली जगह से इनको लाभ होता है।
हम्म।
किसी भी जलीय स्थान पे चले जाइए, उसी जगह इनका कार्यस्थल होगा, उसी जगह इनको लाभ मिलेगा।
हम्म।
अगर इनके जन्म स्थान पर जल वाले क्षेत्र नहीं है तो इनका कार्यस्थल उसी जगह होगा जहाँ जल होगा, वहीं से इनको फायदा होगा। अब बात करते हैं पांचवी राशि singh rashi के बारे में।
हम्म।
तो सिंह के बारे में कौन नहीं जानता है। सिंह जब गर्जना करे चारों तरफ लोग डर जाते हैं। तो ये ऐसे होते हैं और ये लोग आपको ज़्यादातर या तो प्रशासनिक सेवा में मिलेंगे, राजनेता मिलेंगे, singh rashi वाले ज़्यादातर ये लोग, क्योंकि गर्जना जानते हैं ये।
हम्म। अच्छा। हम्म।
शेर अकेला ही काफ़ी होता है, शेर के लिए दुनिया की जरूरत नहीं है, भीड़ की जरूरत नहीं है, वो अकेला अपनी गर्जना कर देगा,
बिल्कुल।
ठीक है। अब singh rashi वालों के जो स्वभाव होता है ये बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन गुस्सा इनमें भी होता है। सूर्य की तरह ये तेजस्वी होते हैं, सूर्य इनका मालिक है singh rashi का, तो ये तेजस्वी होंगे, इनको अलग से ही लोग देख के पहचान देंगे। अब singh rashi वाले को बहुत ही तेजस्वी और उसके चेहरे पर जो तेज होगा वो अलग ही दिख रहा होगा, बात करने में उसके कॉन्फिडेंस लेवल इन लोगों का बहुत ऊपर होगा।
हम्म। ओके।
अब इसके बाद आती है हमारी तुला राशि।
हम्म।
बहुत बेलनसर होते हैं ये लोग। तुला क्या है? तराजू है ना, तोल रहा है, तोल मोल के बात करेंगे, बहुत कैलकुलेटिव टाइप के होते हैं क्या मुझे ये बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, बहुत तोल मोल के बात करेंगे, बहुत सॉफ्ट होते हैं, लेकिन ये भी शुक्र की राशि है, तो इनमें भी वो स्वभाव देखने को मिलेगा जो मैंने वृषभ में बताया था।
हम्म। ओके। हाँ हाँ हाँ।
विपरीत लिंगी की तरफ ये आकर्षित होंगे, लोग इनकी तरफ आकर्षित होंगे, अपनी बातों से लोगों को रिझा लेंगे, इनके ये स्वभावगत चीज़ें होती हैं। तुषार जी अब आते हैं हम vrishchik rashi के बारे। vrishchik rashi का क्या है? मंगल, उसका भी स्वामी मंगल है, तो मंगल वाला स्वभाव इनके अंदर भी होगा, उग्रता होगी, लीडरशिप क्वालिटी अच्छी होगी, बहुत अच्छे लोग होते हैं।
हम्म।
vrishchik rashi बहुत पावरफुल राशि बताई है, वैसे ज्योतिष शास्त्र में बहुत पावरफुल राशि बताई गई है, लेकिन बिच्छू का एक स्वभाव होता है, वो अपने घर में बैठा रहता है, लेकिन जब उसे छेड़ोगे तो डंक मारता ही मारता है।
हम्म। ओके।
तो ये उस प्रकृति के होते हैं, अपने मन मौजी रह रहे हैं, इनको छेड़ो मत, जो कर रहे हैं करने दो, लेकिन आपने इनको टोका, आपने इनको रोका, होता है ना कि रोक टोक करी, तब ये आपको काट ही लेंगे, आपसे अपशब्द बोल ही देंगे।
हम्म। हम्म। ओके।
तो इनसे बहुत सीधे सीधे तरीके से बात करो जब भी मिलो, vrishchik rashi वाले जो होते हैं। अब आते हैं हम dhanu rashi पर।
dhanu rashi पे।
अब dhanu rashi का स्वामी कौन है?
गुरु। तो ये कैसे होंगे? ये ज्ञानी लोग होते हैं, स्पिरिचुअल लोग होते हैं बहुत ही।
हम्म। ओके।
और एक जो कहते हैं ना सॉफ्ट हार्टेड, बहुत सॉफ्ट हार्टेड लोग होंगे ये।
हम्म।
ये इन्हें दीन दुनिया से मतलब नहीं है। बहुत सारे लोग ऐसे भी देखे गए हैं जो आध्यात्मिक यात्रा पर निकल जाते हैं अपनी, इस धनु राशि के लोग, हाँ धनु राशि के लोग, हाँ हाँ इस तरह की।
हाँ। बिल्कुल, ये धनु राशि के लोग जो होंगे ज़्यादातर आपको ऐसे मिलेंगे।
अब आते हैं हम makar rashi पर। तो makar rashi भी एक बहुत पावरफुल राशि बताई है, क्योंकि ये शनि की पहली राशि है।
हम्म।
और शनि क्या है? दंडाधिकारी है, ठीक है, न्यायप्रिय होंगे, ईमानदार होंगे ये लोग।
हम्म।
और इनको सफलता थोड़ी देर से मिलती है, क्योंकि शनि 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 चलता है, बहुत धीरे धीरे चलता है ना शनि, तो शनि बूढ़ा ग्रह भी है, तो इनको एक उम्र के बाद जाके सफलता मिलती है।
अच्छा। ओके। हम्म। अच्छा।
अब kumbh rashi पर आ गए। kumbh rashi क्या है? ये सारी राशियों का एक निचोड़ है अगर देखा जाए तो।
हम्म।
इसमें सभी के गुण मिलेंगे। चंचल होगा, हंसमुखी, मतलब जो हंसमुख लोग होते हैं वो होगा, ठीक है।
हम्म।
और इनमें एक चीज़ और क्वालिटी पाई जाती है कि ये अपनी बात दूसरों से कैसे मनवानी है वो बहुत अच्छे से जानते हैं, वाणी में निपुण होते हैं।
अच्छा।
अब आते हैं हम meen rashi की तरफ। meen rashi फिर गुरु की राशि है, तो meen rashi में क्या है, वो गुरु की राशि है और गुरु की आखिरी राशि है।
हम्म। हम्म।
तो ये लोग स्पिरिचुअल होते हैं, इनको पानी बहुत पसंद होता है, जल बहुत पसंद होता है, क्योंकि मीन मछली कहाँ रहना चाहती है? जल में।
पानी में।
तो इनको जल से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं बहुत पसंद आती हैं।
हम्म।
इनको यात्राएं भी जो पसंद आएंगी ना, वो समुद्र किनारे घूमने जाना है इनको, या शिप पर जाना है, बीचेस पसंद है, तो इनको वो सारी चीज़ें पसंद आती हैं।
हम्म, बीचेस पसंद होंगे। अच्छा।